हेलो फ्रेंड्स, आज आज जो केक मैं सिखाने जा रही हूँ, आप उसको वेंचो केक बोल सकते हो मतलब वैनिला चॉकलेट केक बोल सकते हो, ब्लैक एंड वाइट केक बोल सकते हो, या डे एंड नाइट केक भी बोल सकते हो। इसकी गार्निशिंग कई तरह की आप कर सकते हो, ठीक है। इसके लिए एक वैनिला स्पंज और एक चॉकलेट स्पंज, दो स्पंज की ज़रूरत है। तो चलिए देख लेते हैं।
यहाँ पर मैं 100 ग्राम प्रीमिक्स ली हूँ, वैनिला प्रीमिक्स। उसके अंदर मैं 60 ग्राम पानी डालूँगी और इसका एक फ्री फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का बैटर बना लूँगी। अब इसके अंदर मैं 6 ग्राम ये ऑयल डाल दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। बैटर हमारा रेडी है। अब इसको एक 5 इंच के केक टिन में मैं डाल दूँगी। अब इसको मैं बेक कर लेती हूँ। ये 15 मिनट के अंदर बेक हो जाएगा। ये डार्क चॉकलेट गनाश है जो पिछले क्लास से थोड़ा सा बच गया था। अभी वाइट चॉकलेट गनाश बना लेते हैं। थोड़े से व्हिपिंग क्रीम एक कटोरी के अंदर मैं ले लेती हूँ। इसके अंदर डालेंगे वाइट चॉकलेट के चॉप्स। इसको धीमी आंच पर मेल्ट होने देंगे। ये देखिए हमारा चॉकलेट गनाश रेडी है। इसको ठंडा होने के बाद यूज़ करना है। जो पहले का गनाश बचा था उसको थोड़ा सा मैं गरम कर ली, गैस में सिम में रख के उसको मिक्स कर ली। अभी वाइट चॉकलेट गनाश और डार्क चॉकलेट गनाश रेडी है। केक का जो डोम पोर्शन है वो हम यूज़ नहीं करते हैं, ऐसे बच जाता है। आज इसी से मैं आपको केक बनाना सिखाऊंगी। ये आप रिंग के अंदर भी बना सकते हैं, ये आपको बहुत इजी होगा रिंग के अंदर बनाने से। मैं बिना रिंग के आपको आज यहाँ पे दिखाई हूँ। ये देखिए जो डोम के पोर्शन है वहाँ उसके बीच में मोटे रहते हैं, उसी मोटे पोर्शन को थोड़ा सा हम पतला कर देंगे, ऐसे काट लेंगे। इससे आप चॉकलेट ट्रफल्स भी बना सकते हो, इससे आप शॉर्ट ग्लासेस भी बना सकते हो और केक भी बना सकते हो। मेरे पास ये वाइट डोम एक ही था, इसलिए मैंने 100 ग्राम का एक छोटा सा केक बना लिया। ये देखिए केक को मैंने ओवन के अंदर से निकाल लिया। अभी केक बहुत गर्म है। क्रीम को बीट करके रख लेंगे। अब इसके अंदर थोड़े से वैनिला एसेंस ऐड कर देंगे और क्रीम को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़े से पानी के अंदर वैनिला एसेंस ऐड करके उसको मिक्स कर लेंगे। अब पाइपिंग बैग के अंदर क्रीम को भर लेंगे। दूसरे एक कटोरी के अंदर थोड़े से क्रीम निकाल लेंगे। अब इसके अंदर हमने जो गनाश बनाया था उसको थोड़ा सा डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे ताकि ये चॉकलेट क्रीम बन जाए।
ये देखिए, मैंने दोनों पाइपिंग बैग में क्रीम को भर दिया है। ये वाइट क्रीम और ये चॉकलेट क्रीम हमारा तैयार है। अब इस केक को हम कट कट कर लेते हैं। ये फाइव इंच के केक टिन में मैंने बनाया था। अभी थोड़ा सा ये गर्म है, इसलिए थोड़ा सा टूटने का चांस है इसमें। अब गर्म में कभी मत काटिएगा। अब इसको मैं दो लेयर में डिवाइड कर दूंगी। मुझे थोड़ा मोटा रखना है। अब ये जो मेरे बचे हुए केक्स थे, इसको ऐसे ही मैं असेंबल कर लूँगी। ऐसे ही केक के ऊपर रख के ये जो साइड का है हम काट लेते हैं। अगर आप इसको रिंग में करते हो तो ये आपको बहुत आसान होगा। टॉल केक में हमेशा आपको लेयर को थोड़ा सा मोटा लेना है। मैं आपको यहाँ पे बचे हुए केक से सिखा रही हूँ, आप एकदम बनाए हुए केक से भी इसको कर सकते हो। ये black and white chocolate cake और वेंचो केक है, इसलिए इसमें वनीला और चॉकलेट दोनों का स्पंज चाहिए। अब देखिए, ऐसे ही हमें ये जो सारे टुकड़े हैं इसको असेंबल करना पड़ेगा। मैं आपको एक दो में दिखा देती हूँ। सेम वैसे ही आपको सारे को कट कर लेना है। चलिए अब आइसिंग करना स्टार्ट करते हैं। एक बोर्ड के ऊपर पहले थोड़ा सा क्रीम लगा दूंगी। ये सिक्स इंच का केक बोर्ड मैंने लिया है। क्रीम क्रीम को बोर्ड के ऊपर स्प्रेड करने के बाद एक लेयर में वनीला स्पॉन्ज का रख दूंगी। अब इसके ऊपर मैंने जो एसेंस सिरप बना के रखा था, वनीला एसेंस पानी में डाल के, उसी को हम लगा देंगे।
अब इसके ऊपर क्रीम को स्प्रेड कर देंगे। पाइपिंग बैग से आपको क्रीम को देना है, ये बहुत इजी हो जाता है काम। अब एक स्केल से क्रीम को चारों तरफ़ स्प्रेड कर देते हैं पूरी लेयर के ऊपर। अब इसके ऊपर मैं जो वाइट गनाश बनाई थी उसी को थोड़ा ड्रिजल कर लेंगे। सबसे मेन चीज़ इसमें क्या है, जैसे वनीला बेस के ऊपर आपको एकदम प्लेन क्रीम लगाना है, सिर्फ वनीला एसेंस डाल के, साथ में ये जो वाइट चॉकलेट के थोड़े थोड़े कट्स आपको डालना है, ये वाइट चोको चिप्स डालना है, साथ में वाइट गनाश डालना है। अब इसके ऊपर हमने जो ये चॉकलेट की स्पंज कट की थी उसको असेंबल कर लेना है। अब इसके ऊपर मैं ये जो एसेंस सिरप बनाई थी उसको डाल देते हैं। अब इसके ऊपर मैंने जो चॉकलेट की क्रीम बनाई थी उसको स्प्रेड कर देना है। अब चॉकलेट चॉकलेट स्पंज के ऊपर चॉकलेट क्रीम जाएगी, डार्क चॉकलेट के छोटे छोटे पीसेस जाएँगे और डार्क चॉकलेट का गनाश जाएगा। हम इसके ऊपर जितने भी लेयर रखेंगे इसी प्रोसीजर को फॉलो करेंगे। मतलब चॉकलेट स्पंज के ऊपर आपको चॉकलेट क्रीम जाएगी, डार्क चॉकलेट की गनाश जाएगी और डार्क चॉकलेट के छोटे छोटे पीसेस जाएँगे। और वनीला बेस के ऊपर वाइट कलर का गनाश जाएगा, वाइट कलर का वनीला क्रीम जाएगा, साथ में वाइट चोको चिप्स या वाइट चॉकलेट के छोटे छोटे टुकड़े जाएँगे। ये देखिए, ये हमारा चॉकलेट बेस है, इसलिए इसके ऊपर डार्क चॉकलेट का गनाश गया, साथ में चॉकलेट क्रीम गई और डार्क चॉकलेट के छोटे छोटे टुकड़े गए। सेम इसी तरह मैंने सारे लेयर्स को अरेंज कर लिए हैं। अब ये टॉप का लेयर है एकदम ऊपर का, इसको थोड़ा सा आप देख लीजिए मैं कैसे कर रही हूँ।
ये देखिए, अगर साइड के टुकड़े आपके पास हो तो आप उसको ऐसे ही अरेंज कर सकते हो। और जहाँ पे भी ये टुकड़ा ना लगे, ना चिपके, वहाँ पे आप क्रीम के साथ थोड़ा सा क्रीम लगा के इसको लगा सकते हो। ये बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। अब इसको थोड़ा सा मैं ऐसे प्रेस कर लेती हूँ ताकि ये चिपक जाए। अब ऊपर के पोर्शन में थोड़े से हम क्रम्स दे देते हैं। ये देखिए, मैंने थोड़े से क्रम्स से इसको एकदम बराबर कर लिया है। जहाँ पे भी ऊंचा नीचा था उसको मैंने बराबर कर लिया है। अब इसके ऊपर भी हमें एसेंस का सिरप लगाना है, लेकिन ध्यान से लगाना है, ये क्रम को टच करने से क्रम निकल जाएगा, इसलिए बिना टच किए हमें ये सिरप को डालना है। अब इसके ऊपर क्रीम को लगा देंगे, आराम से आपको लगाना है। अभी पूरी एकदम टॉप पोर्शन में क्रीम को एक दूसरे के साथ ऐसे टच करते हुए स्प्रेड कर देंगे। अभी जो भी गैप है उसको इस स्केल से ऐसे साइड टू साइड ऐसे करके एकदम प्लेन कर देंगे। अब साइड से थोड़े से स्केल से ऐसे क्रीम को ऐसे कर देंगे ताकि जो भी बाहर निकला हुआ क्रीम या क्रम्स हो वो आपस में चिपक जाए। अब जो भी गैप है उस जगह में हम क्रीम भर लेते हैं। ये देखिए, ये ऊपर में एकदम भी क्रीम नहीं लगा है, तो यहाँ पे हम क्रीम भर देंगे और इसको एक क्रम कोट कर लेंगे।
यहाँ पर और थोड़े से क्रीम की ज़रूरत है, जो कि मैं लगा देती हूँ। ये देखिए, हमें पूरे में थोड़ा सा थोड़ा क्रीम लगा के इसको क्रम कोट करना है। आप अगर स्क्रैच से बना रहे हो तो आपको क्रम कोट करके एक दो घंटे के लिए केक को फ्रीज में रखना पड़ेगा। एक दो घंटे बाद फिर से आपको निकाल के मेन कोट करना है, ये बहुत ज़रूरी है। अब साइड का हो चुका है। अब साइड से ऊपर में जितना भी क्रीम आया था उसको क्लीन कर लेती हूँ। अब केक बोर्ड के ऊपर जो भी क्रीम फैला हुआ है उसको साफ कर लेती हूँ। अब इस केक को मैं दो घंटे के लिए फ्रीज के अंदर सेट होने के लिए रख दूँगी। दो घंटे बाद इसको निकालेंगे, फिर इसको मेन कोट करेंगे। थोड़े से वाइट व्हिपिंग क्रीम के अंदर मैं गनाश को डालूँगी, थोड़ा सा अच्छे क्वांटिटी में यहाँ पे डालूँगी ताकि जैसे गनाश का एक डार्क शेड आ जाए। अब स्पून या स्पैचुला से इसको मिक्स कर लूँगी। मुझे क्रीम और थोड़े से डार्क कलर की चाहिए, इसलिए मैंने और थोड़ा सा चॉकलेट गनाश मिक्स कर दिया इसके अंदर। अब ये चॉकलेट का जो क्रीम है इसको एक पाइपिंग बैग के अंदर भर लेती हूँ। दो घंटा हो चुका है, केक को मैंने फ्रिज से बाहर निकाल लिया। अब इसके ऊपर में एकदम टॉप में थोड़े से वाइट व्हिप्ड क्रीम रख के इसके उसको ऐसे ही स्प्रेड कर दूंगी। फ्रेंड्स, जुकाम के वजह से मेरे गले में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, इसलिए आवाज़ ऐसे सुनाई दे रहे हैं, प्लीज़ थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा। अब टर्न टेबल की सहायता से धीरे धीरे घुमा के इसको ऐसे क्लीन कर लेंगे।
अब साइड में जो क्रीम गया है उसको ऐसे स्केल से हम स्प्रेड कर देंगे। अब मैंने जो डार्क कलर का चॉकलेट क्रीम बनाया था उसको नीचे में ऐसे दो लेयर करके दे देंगे। अब इसमें से जो क्रीम बच गया उसके अंदर मैंने और थोड़े से वाइट क्रीम डाल के इसको मिक्स कर दिया ताकि ये और थोड़े से लाइट शेड बन जाए। अब इस लाइट शेड को पाइपिंग बैग में भर लेंगे और इसके ऊपर और हम दो या तीन लाइन इसके ऊपर फिर से दे देंगे। अगर आप दो दो लाइन कर रहे हो तो सबको दो दो लाइन करना है, अगर तीन लाइन कर रहे हो तो सबको तीन तीन लाइन करना है। अब इसके ऊपर एकदम वाइट वाला क्रीम को हम दे देंगे। सब में मैंने तीन तीन लाइन दे दिया है। अब टॉप पोर्शन में मुझे यहाँ पे थोड़ा सा नीचा लग रहा है, यहाँ पे इसलिए थोड़ा सा क्रीम दे देती हूँ। अब ऊपर से ही हम स्टार्ट करेंगे क्लीन करना। ये देखिए, ऐसे करते करते आपको पहले ही टॉप पोर्शन को एकदम क्लीन करना है। अब मेरे पास ये स्क्रेपर था, इसको मैं ऐसे एकदम सीधा रख के आपको ऐसे टर्न टेबल को चलाना है। यहाँ पे क्रीम को मैंने थोड़ा सा दबा दबा के दिया था, इसलिए ये गैप ऐसे रह गए हैं। आप ऐसे मत कीजिएगा, आप एकदम प्लेन से दीजिएगा ताकि ये प्रॉब्लम आपको ना आए। फिर भी ये दिखा देती हूँ मैंने कैसे एडजस्ट किया था। मैं थोड़े से क्रीम जहाँ पे भी गैप था वहाँ पे लगा दी और स्केल से उसको ऐसे कर ली। अब उसके बाद मैंने फिर से स्क्रेपर चला दिया तो ये जो गैप्स थे ये सारे भर गए। ये देखिए, स्क्रेपर को एकदम मैंने सीधा रखा है बोर्ड के ऊपर और बाएं हाथ से टर्न टेबल को घुमा रही हूँ। अब टॉप के पोर्शन में जो भी एक्स्ट्रा क्रीम आया है उसको हम क्लीन कर लेंगे।
अब ये जो डार्क चॉकलेट के गनाश है, इसको गैस पर एकदम धीमी आंच में थोड़ा सा गर्म करके इसको मेल्ट कर लेंगे। अब पाइपिंग बैग में भर के इसको एक ड्रिपिंग वाला इफ़ेक्ट के लिए यूज़ करेंगे। अब बीच में जो भी गनाश बच गया उसको हम डाल देंगे। अब एक पैलेट नाइफ के मदद से मैं इस, ये जो गनाश है इसको चारों तरफ स्प्रेड कर दूंगी। इसको मैंने छाना नहीं था, इसलिए ये देखिए इसमें थोड़े से दरदरे चॉकलेट के टुकड़े रह गए हैं। तो जब भी आप ट्रफल बनाएं ज़रूर इसको छानें। केक यहाँ पर रेडी है। अब गार्निशिंग पार्ट है। गार्निशिंग पार्ट में आप डार्क चॉकलेट ट्रफल में वाइट चॉकलेट ट्रफल यूज़ करके हाफ हाफ करके बोथ डे एंड नाइट आपको बना सकते हो आप। अब यहाँ पे नीचे में ये पत्ते वाला नोज़ल से ये बॉर्डर में बना लेती हूँ। अब थोड़े से चॉकलेट गनाश को मैं ऐसे ही ड्रिजल कर लेती हूँ। अब इसके ऊपर ये जो चॉकलेट के बॉल्स, गोल्डन बॉल्स, फिर हार्ट और स्क्वायर, ये सब मैंने जो बनाया है ये सबको मैं इसके ऊपर लगा दूंगी और ये सब का वीडियो मैं कल अपलोड कर दूंगी। अब ये जो प्रोसीजर हमने यहाँ पे ऊपर में किया, सेम उसको नीचे ऐसे साइड में भी करना है ताकि थोड़ा सा लुक अच्छा आए। अगर आपको इस क्लास के वीडियो में कहीं पे भी कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। गार्निशिंग पार्ट जो है वो टोटली आपके ऊपर है, आप कैसा करना चाहते हो। अगर आपके जानकारी में कोई भी है जिनको केक क्लासेस जो सीखना चाहती हैं, प्लीज़ उनको ये वीडियो सेंड करें ताकि वो सीख पाए। इसको मैंने फाइव इंच के केक टिन में ये जो स्पंज मैंने बनाया था वेनिला का, उसको बनाया था। ये एक टॉल केक है। अब इसके बाद मैंने और थोड़े से मेरे पास गार्निशिंग बचे थे जिनको लगा के केक को और थोड़े से मैंने डेकोरेट कर दिया है। यहाँ पे एक स्क्वायर लगा दिया है। अब बीच में ये छोटे-छोटे जो सर्कल थे उसको लगा दिया है। अब साइड में ये जो स्क्वायर थे, हार्ट था, ये सब मैंने लगा दिया है। ये देखिए फाइनल लुक ये है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
जय जगन्नाथ।